Hello everyone, welcome to the Study Concept. Madhya Pradesh की डेली स्टैटिक जीके में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये मध्य प्रदेश के स्टैटिक जीके की 100 महत्वपूर्ण प्रश्न का वीडियो है और इसके मैं चार पार्ट लेके आऊँगा और हर पार्ट में 25-25 क्वेश्चंस करके ये वीडियो होंगे, जिसमें कि मैं मध्य प्रदेश के वो सारे 100 महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आया हूँ जो कि मध्य प्रदेश के एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। मध्य प्रदेश की पीईबी के द्वारा कंडक्ट जो भी एग्जाम होते हैं उसमें ये क्वेश्चन बनते हैं और मध्य प्रदेश के mppsc में भी ये क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जो भी विद्यार्थी मध्य प्रदेश के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो मध्य प्रदेश के MPSI का एग्जाम हो या मध्य प्रदेश के कांस्टेबल का या फिर मध्य प्रदेश के mppsc का, उसमें मध्य प्रदेश के स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस बनते हैं और ये पूरे 100 क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो ये चारों पार्ट आप अवश्य देखें और इसका पहला पार्ट है जिसमें कि मैं 25 क्वेश्चन लेके आया हूँ, तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप मेरे वीडियोस को देख रहे हैं और मेरा वीडियो ये पसंद आया आपको तो आप इसको लाइक ज़रूर करें और शेयर करें अपने सभी ग्रुप्स में। और अभी तक आपने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया Study Concept तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें, जिससे कि जितने भी मैं वीडियोस बना रहा हूं उन सभी के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे और आप सारे वीडियोस इसी तरीके से देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करता हूँ मध्य प्रदेश के ये 100 प्रश्न जो कि बहुत ही ज़्यादा उपयोगी प्रश्न है और इसका ये पहला भाग जिसमें कि मैंने ये 25 क्वेश्चन कवर किए हैं। पहला क्वेश्चन 100 प्रश्न का पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में संजीवनी संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये ऑप्शन है आपके सामने, जबलपुर में, ग्वालियर में, भोपाल में या फिर देवास में। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसका सही उत्तर है पहला वाला, this is the correct answer, Jabalpur में स्थित है मध्य प्रदेश का संजीवनी संस्थान। दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन मध्य प्रदेश के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न पर, 1956 ईस्वी में मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र महाराष्ट्र में मिला दिया गया था? 1956 में जब मध्य प्रदेश राज्य बना था उस समय कौन सा जो क्षेत्र है मध्य प्रदेश का जो कि महाराष्ट्र में मिला लिया गया था? पहला ऑप्शन विदर्भ, दूसरा सौराष्ट्र, तीसरा अरावली या दूसरा चौथा विंध्य। तो इसमें से जो सही उत्तर है वो है विदर्भ। विदर्भ का जो क्षेत्र है जो कि मध्य प्रदेश के दक्षिण में आता है, जो कि महाराष्ट्र में मिला दिया गया था। कब? 1956 में, जब एक नवंबर एक नवंबर 1956 में मध्य प्रदेश राज्य का गठन किया गया था, उस समय विदर्भ के क्षेत्र को महाराष्ट्र में मिला दिया गया था। दूसरे अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला तीसरा क्वेश्चन लेते हैं, मध्य प्रदेश के किस पर्वत श्रेणी में ताप्ती नदी का उद्गम है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आ विंध्य की पहाड़ियां पहला नंबर, दूसरा नंबर सतपुड़ा की पहाड़ियों से है, तीसरा जानापावा की पहाड़ी से या फिर कैमूर की पहाड़ी। तो इसका जो सही उत्तर है वो है सतपुड़ा की पहाड़ियों से है मध्य प्रदेश में जो ताप्ती नदी है इसका उद्गम कहाँ से है? सतपुड़ा की पहाड़ियों से। So this is the correct answer. Satpura की पहाड़ियाँ से ताप्ती नदी का उद्गम है और ताप्ती नदी सतपुड़ा की पहाड़ी में से कहाँ से निकलती है? ये ये निकलती है बैतूल जिला, बैतूल जिले की मुलतई, मुलतई जो तहसील है वहाँ से ताप्ती नदी का उद्गम है और ये टोटल 725 किलोमीटर का सफर तय करती है और ये पूर्व से पूर्व से पश्चिम की ओर, ध्यान रखिएगा, पूर्व से पश्चिम की ओर ये बहती है, ठीक है ना, सतपुड़ा में। और इसी के साथ में दूसरी एक नदी और है मध्य प्रदेश की, वो है नर्मदा नदी। ध्यान रखिएगा, नर्मदा नदी, इसका उद्गम भी, इसका उद्गम कहाँ से है? इसका उद्गम है अमरकंटक से, अमरकंटक से इसका उद्गम है और ये ये भी पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। मध्य प्रदेश की ये दो नदियां हैं जो कि पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हैं और ये मध्य प्रदेश की दोनों नदियां काफ़ी बड़ी नदियां हैं और ये इन दोनों नदियों का जो कहाँ गिरती हैं ये तीनों दोनों नदियां? ये होती है खंबात की खाड़ी में जाके गिरती हैं ये नदियां और एस्चुरी का निर्माण करती है। ध्यान रखिएगा, एस्चुरी का निर्माण करती हैं ये दोनों नदियां, खाई खाई से होकर गिरती हैं, गहरे गार्ज का निर्माण करती हैं, एस्चुरी का निर्माण करती हैं, ठीक है। तो मध्य प्रदेश की ये कौन सी पर्वत श्रेणी से निकलती हैं? सतपुड़ा पर्वत श्रेणी से, ठीक है ना। अच्छा, विंध्य पहाड़ियां जो हैं, विंध्य पहाड़ियों से नर्मदा की ओर आने वाली नदियां पूरी सहायक नदियां हैं। कितनी नर्मदा की ओर आने वाली नदियां हैं? टोटल इकतालीस नदियां हैं नर्मदा की सहायक नदियां, जो कि विंध्य पहाड़ी से नर्मदा की ओर मिलती हैं। और जानापावा की पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? जानापावा की पहाड़ी से निकलती है चंबल नदी। ये भी मैं बता, बताना चाहता हूँ, चंबल नदी का उद्गम है जानापावा की पहाड़ियों से, जो कि कहाँ पर है? महू तहसील में, महू तहसील में। और कैमूर की पहाड़ियों से जो निकलती है वो कौन सी निकलती है? केन नदी। केन नदी का उद्गम हुआ है कैमूर की पहाड़ियों से। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, चौथा क्वेश्चन लेते हैं। निम्न में से किस शहर में पशुपतिनाथ का मंदिर है? वो कौन सा शहर है जिसमें कि पशुपतिनाथ का मंदिर है? बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। धार में है, मंदसौर में है, नीमच में है या फिर उज्जैन में है? तो इसका सही उत्तर है दूसरा number Mandsaur. Mandsaur is the correct answer. तो मंदसौर में है पशुपतिनाथ का मंदिर। अच्छा, ये विश्व में सिर्फ दो ही मंदिर हैं जो कि पशुपति नाथ मंदिर है। एक मंदिर जो कि कहाँ पर है? दूसरे देश में, कहाँ? नेपाल में है, ठीक है ना। और एक मध्य प्रदेश में है, एकमात्र है जो कि भारत में है, मध्य प्रदेश में पशुपतिनाथ मंदिर। और भारत का अगर देखा जाए और पूरे विश्व में सिर्फ दो ही मंदिर हैं, एक है नेपाल में, नेपाल की कहाँ पर है? काठमांडू में पशुपतिनाथ मंदिर, और दूसरा है मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में। बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया गया है, तो आपको ध्यान रखना है मध्य प्रदेश के मंदसौर शहर में है पशुपति नाथ मंदिर। अगला क्वेश्चन लेते हैं पांचवा, मध्य प्रदेश का कौन सा संभाग क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है?
पहला इंदौर, दूसरा नर्मदापुरम, तीसरा रीवा या फिर चौथा जबलपुर। क्या पूछा गया है इसमें? क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा संभाग सबसे बड़ा है, जिसका क्षेत्रफल सबसे बड़ा है? तो इसका सही उत्तर है चौथा नंबर, जबलपुर संभाग। This is the correct answer. Jabalpur संभाग है जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है संभाग। और अगर आबादी की दृष्टि से देखा जाए तो आपका जो आंसर होगा आबादी की दृष्टि से तो वो होगा इंदौर। ये है आबादी, आबादी की दृष्टि से ये सबसे बड़ा संभाग है, ठीक है ना, इंदौर। और क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है वो है जबलपुर संभाग। छठवां क्वेश्चन लेते हैं, प्रदेश का एकमात्र घड़ी बनाने का कारखाना कहाँ पर है? बैतूल, उज्जैन, भोपाल या फिर रतलाम? तो इसका सही उत्तर है पहला number, this is the correct answer, Betul में है घड़ी बनाने का कारखाना। ध्यान रखिएगा, बैतूल में है घड़ी बनाने का कारखाना। और अन्य ऑप्शन में अगर देखा जाए तो अन्य ऑप्शन में भी कहीं कहीं ना कहीं भी कोई कारखाने या संयंत्र हैं, देख लेते हैं। उज्जैन में देखा जाए तो उज्जैन में क्या है? उज्जैन में है सोयाबीन, सोयाबीन अनुसंधान संयंत्र, ठीक है ना। अनुसंधान संयंत्र कहाँ पर है? वो उज्जैन में है। और ये एशिया का सबसे बड़ा संयंत्र है यहाँ पर, ठीक है ना, उज्जैन में। और भोपाल में क्या है? भोपाल में है railway coach factory, railway coach factory जो है वो भोपाल में है। रतलाम में क्या है? रतलाम में है अंगूर अनुसंधान केंद्र। अंगूर अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? ये है रतलाम में। तो आपको ये सब याद रखने हैं इसी तरीके से, ये रतलाम में। और बैतूल में क्या है? एकमात्र घड़ी बनाने का कारखाना। सातवां क्वेश्चन लेते हैं, मध्य प्रदेश के किस शहर में पहला आईओसी द्वारा प्रमाणित जेल है? ये ऑप्शन है आपके सामने, होशंगाबाद, भोपाल, इंदौर या फिर ग्वालियर। तो इसका सही उत्तर है second number Bhopal. Bhopal is the correct answer. Bhopal में है, ये मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, वहां पर पहला आईओसी प्रमाणित जेल है। आठवां क्वेश्चन, किस प्रकार के वन मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार ये क्वेश्चन बन गया है, आया है एग्जाम में। तो ये पहला ऑप्शन उष्णकटिबंधीय, दूसरा शीतोष्णकटिबंधीय, तीसरा पहला और दूसरा दोनों, या फिर चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है पहला number, this is the correct answer, उष्ण कटिबंधीय। उष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में। नवा क्वेश्चन ले लेते हैं, झाबुआ में महंगाई विरोध की का जो आंदोलन चलाया गया था वो कब चलाया गया था? ये इतिहास के ऊपर क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो झाबुआ, झाबुआ में महंगाई विरोधी आंदोलन कब चलाया गया था? पहला उन्नीस सौ उनचालीस में, दूसरा 1930 में, तीसरा 1942 में, या चौथा उन्नीस सौ में। तो इसका सही उत्तर है चौथा, 1935 में। This is the correct answer. 1935 में झाबुआ में, ठीक है ना, ये महंगाई विरोधी आंदोलन चलाया गया था। और 1935 ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 1935 में ही अंग्रेजों ने भारतीय संविधान बनाया था, ठीक है ना। भारतीय संविधान 1935 के नाम से जाना जाता है। भारतीय संविधान 1935 के नाम से ये संविधान बनाया था और यही संविधान अभी जो भारत सरकार है इसमें से इसको फॉलो कर रही है, याद रखिएगा। 1935 का संविधान जो कि अंग्रेजों द्वारा बनाया गया था, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपने भारतीय संविधान 1935 के बारे में अगर जानकारी चाहिए तो आप मेरी प्लेलिस्ट से जाकर भारतीय संविधान 1935 का वो वीडियो देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, mppsc के एग्जाम्स में इससे क्वेश्चंस अवश्य बनते हैं और अभी जो नया सिलेबस आया उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए भारतीय संविधान 1935 के बारे में आप जानकारी पूरी ले सकते हैं। इसके अलावा अन्य वीडियोस भी हैं जो संविधान पर आधारित हैं, तो वो भी आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। तो this is the correct answer, जो कि है झाबुआ की महंगाई के विरोधी में जो आंदोलन बनाया चलाया गया था और वो 1935 में चलाया गया था। दसवां क्वेश्चन, राज्य में नगरीकरण की वृद्धि दर कितने प्रतिशत है? ठीक है, राज्य में नगरीकरण के लिए जो वृद्धि की गई वो कितने प्रतिशत है? पहला 26%, दूसरा 24%, तीसरा 20% या फिर चौथा 30%। तो इसका जो सही उत्तर है वो है तीसरा नंबर 20%। This is the correct answer. 20% है राज्य में जो नगरीकरण की वृद्धि का जो प्रतिशत की दर है वो है 20% की। This is the correct answer. ग्यारहवां क्वेश्चन, हेलोडोरियस द्वारा बनाया गया प्रकाश स्तंभ मध्य प्रदेश के किस स्थान पर या फिर किस जिले में है? पहला रायसेन जिला, दूसरा विदिशा, तीसरा खजुराहो या चौथा सागर। तो इसका सही उत्तर है सेकंड नंबर का Vidisha. Vidisha is the correct answer. और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम्स में पूछा गया है ये, मध्य प्रदेश के mppsc से लेके मध्य प्रदेश MPSI और कांस्टेबल में भी ये क्वेश्चंस बनते हैं, जेल प्रेरी में भी ये क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको ये सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित होने वाले हैं, जो 100 में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ। तो आप इस वीडियो को देखें और अगर आपको पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर करें, ठीक है। आ, तो इसका जो सही उत्तर है हेलोडोरियस स्तंभ, ठीक है ना, ये प्रकाश स्तंभ है जो मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में ही में स्थित है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। सागर में क्या है? सागर में है एरन की जो जो एरन पाया गया है, ठीक है ना, एरन क्या है? सती प्रथा, सती प्रथा से संबंधित जो क्षेत्र है वो एरन, वो सागर में। इसी तरीके से रायसेन का, रायसेन का किला किसने बनाया था? ये बनवाया था राज वसंती, राज वसंती ने, ठीक है ना, रायसेन का किला बनवाया था। खजुराहो में क्या है? खजुराहो के जो खजुराहो में जो मंदिर हैं, अभी टोटल 30 मंदिरों के बारे में जानकारी मिल चुकी है। टोटल 22 मंदिर अभी भी अस्तित्व में है। और इसका जो निर्माण करवाए थे, इन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? चंदेल। चंदेल ने इसका निर्माण करवाया था और चंद्रवर्मन ने, चंद्रवर्मन, ठीक है ना, चंद्रवर्मन है जो चंदेल वंश के संस्थापक थे, ठीक है ना, चंद्रदेव वर्मन। तो this is the very important questions और बाकी के फैक्ट भी मैंने कवर किए हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बारहवां क्वेश्चन, ध्रुपद समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? पहला ऑप्शन भोपाल, दूसरा खजुराहो, तीसरा उज्जैन या चौथा ग्वालियर। तो इसका जो सही उत्तर है वो है खजुराहो। खजुराहो में ध्रुपद समारोह आयोजित किया जाता है। This is the correct answer. अन्य ऑप्शन देख लेते हैं। उज्जैन में क्या, उज्जैन में लगाया जाता है कालिदास। कालिदास समारोह कहाँ मनाया जाता है? ये उज्जैन में मनाया जाता है। और ग्वालियर में क्या मनाया जाता है? तानसेन समारोह। तानसेन समारोह ये ग्वालियर में मनाया जाता है। तो ये ऑप्शन मैंने कवर किए। अगला क्वेश्चन चलते हैं। तेरहवां क्वेश्चन, 1923 में कहाँ झंडा सत्याग्रह का शुभारंभ हुआ था? मध्य प्रदेश में जो झंडा सत्याग्रह 1923 में हुआ था वो किस जिले में हुआ था? जबलपुर, भोपाल, नीमच या फिर बुरहानपुर। इसका सही उत्तर है पहला number Jabalpur. This is the correct answer. Jabalpur में 1923 में झंडा सत्याग्रह का शुभारंभ किया गया था। चौदहवां क्वेश्चन, मध्य प्रदेश उत्सव कहाँ होता है? दिल्ली में, इंदौर में, भोपाल में या फिर जबलपुर में? तो इसका सही उत्तर है दिल्ली में। दिल्ली में मनाया जाता है मध्य प्रदेश उत्सव। This is the correct answer. पंद्रहवां क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की सांची में किस समुदाय का प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है? पहला जैन, दूसरा बौद्ध, तीसरा पहला और दूसरा दोनों, या फिर चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है second number. This is the correct answer. बौद्ध समुदाय का प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है कौन सा? कहाँ पर है ये? सांची में। सांची में है बौद्ध का, जो गौतम बुद्ध थे उनका, उनकी स्तूप है यहाँ पर सांची में। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस है ये और ये विश्व धरोहर में भी शामिल किए गए हैं, ठीक है ना। यूनेस्को ने भी, में, ने भी अपने धरोहर में इसको शामिल किया गया है सांचू के, सांची के स्तूपों को, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट प्लेस। सोलहवां क्वेश्चन, पादप एवं जीवाश्म के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? मध्य प्रदेश में जो पादप और जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है वो कौन सा है? फॉसिल, राला मंडल, पन्ना या फिर पेंच। तो इसका जो सही उत्तर है पहला नंबर फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान। This is the correct answer. Fossil राष्ट्रीय उद्यान है जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है पादप और जीवाश्म के लिए। और ये कहाँ पर है? ये है डिंडोरी में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, डिंडोरी में है। राला मंडल ये है इंदौर में। राला मंडल ये सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है ना, सबसे छोटा point four five kilometre square kilometre में फैला हुआ है ये, ठीक है ना, point four five square kilometre में। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान ये पन्ना में है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान ये सिवनी, सिवनी में है ये राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। अगला है सत्रहवां क्वेश्चन, किस जनजाति का मूल निवास कोटा राजस्थान और गुना मध्य प्रदेश तक का क्षेत्र है? कौन सी जनजाति है जो? भील, कोरकू, सहारिया या फिर गौंड? तो इसका सही उत्तर है तीसरा number Sahariya. This is the correct answer. Sahariya जनजाति है जो कि मध्य प्रदेश में गुना से लेके राजस्थान में कोटा तक इसका क्षेत्र है, यहाँ पे कि ये पाई जाती है, यहाँ पर इनका निवास स्थान है, यहाँ पर ये रहती हैं। अठारहवां क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में कपड़ों का शहर कहा जाता है। मध्य प्रदेश में वो कौन सा शहर है जिसको कि कपड़ों का शहर कहा जाता है? पहला दिल्ली, दूसरा इंदौर, सॉरी दिल्ली तो है ही नहीं है, खैर इंदौर, भोपाल या फिर जबलपुर। तो इन तीनों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसका सही उत्तर है Indore. Indore is the correct answer. Indore को कहा जाता है कपड़ों का शहर, यानी कि कपड़ों का उद्योग के लिए जाना जाता है, ठीक है ना। रेडीमेड गारमेंट्स, रेडीमेड कॉम्प्लेक्स कहाँ पर स्थित है? रेडीमेड कॉम्प्लेक्स है इंदौर में स्थित। इसी के साथ में मैं और भी चीज़ बताना चाहता हूँ, मध्य प्रदेश में जो चार इंपॉर्टेंट कॉम्प्लेक्स हैं वो कहाँ कहाँ पर है? एक तो है लेदर कॉम्प्लेक्स, ठीक है ना, लेदर कॉम्प्लेक्स ये कहाँ पर है? ये है देवास में, ठीक है ना। एक है स्टील कॉम्प्लेक्स, ये कहाँ पर है? ये है सागर में। और एक है एग्रो कॉम्प्लेक्स, एग्रो कॉम्प्लेक्स ये कहाँ पर है? ये है छिंदवाड़ा में, छिंदवाड़ा में है एग्रो कॉम्प्लेक्स। और एक है इलेक्ट्रॉनिक्स कॉम्प्लेक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स कॉम्प्लेक्स ये कहाँ पर है? ये इंदौर में है, ठीक है ना। इसी के साथ में रेडीमेड कॉम्प्लेक्स भी इंदौर में है, रेडीमेड जो कपड़ों का कॉम्प्लेक्स है वो भी इंदौर में है, ठीक है। इसको भी ध्यान रखना है आपको, ये कपड़ों का शहर कहा जाता है इसको, ये इंदौर में, इंदौर को कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला है उन्नीसवां क्वेश्चन, कौन सा नगर ताम्रपाषाण युगीन मालवा संस्कृति का प्रमुख केंद्र था? ताम्रपाषाण युगीन जो था संस्कृति थी, उसमें मालवा संस्कृति का वो कौन सा प्रमुख केंद्र था मालवा में जो स्थित था? नादवा टोली, कायथा, एरण या फिर विदिशा। तो इसका सही उत्तर है पहला नंबर नावदा टोली, जो कि कहाँ पर है? इंदौर में। ये आपको ध्यान रखना, इंदौर में है। ये था ताम्रपाषाण युगीन मालवा संस्कृति का प्रमुख केंद्र रहा था। बीसवां क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक बजट किस क्षेत्र में दिया गया? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना जब थी उस समय सर्वाधिक बजट किस क्षेत्र में दिया गया? पहला कृषि सेवाएं, दूसरा सामाजिक सेवाएं, तीसरा राष्ट्रीय सेवाएं या फिर चौथा उद्योग सेवाओं में। तो इसका सही उत्तर है सेकंड नंबर का, this is the correct answer, सामाजिक सेवाओं में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक बजट दिया गया। इक्कीसवां क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में एसबेस्टास किस जिले में पाया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार क्वेश्चन में पूछा गया है। मध्य प्रदेश की जो भी एमपीबी द्वारा कंडक्ट होता है या पीएससी, उसमें कई बार क्वेश्चन ये बना है, एसबेस्टास किस जिले में पाया गया है? होशंगाबाद, झाबुआ, बालाघाट या फिर, इसका सही उत्तर है Jhabua. This is the correct answer. Asbestos Madhya Pradesh के झाबुआ में पाया जाता है और अगर इसको देखा जाए तो भारत में जो एस्बेस्टास पाया जाता है वो मध्य प्रदेश के सिर्फ झाबुआ में ही पाया जाता है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो मध्य प्रदेश में एस्बेस्टास झाबुआ जिले में पाया जाता है। इसके साथ में अन्य ऑप्शन भी अपन देख लेते हैं। होशंगाबाद, होशंगाबाद में क्या पाया जाता है? टंगस्टन। जो टंगस्टन है वो कहाँ पाया जाता है? होशंगाबाद में। कहाँ पे? आगर गांव में। जो आगर गांव है वहां पर पाया जाता है। ठीक है, इसी के साथ में बालाघाट में पाया जाता है तांबा। बालाघाट के कहाँ पर? मलाजखंड। मलाजखंड जो कि खाने हैं वहां पर सबसे उच्च वर्ग का तांबा पाया जाता है। पन्ना में क्या? हीरे, हीरे की खदानें हैं। ठीक है ना, अगर भारत में हीरे कहीं पाए जाते हैं तो वो मध्य प्रदेश के पन्ना में पाए जाते हैं। पन्ना के साथ में सतना में भी पाया जाता है। ठीक है ना, पन्ना, सतना और छतरपुर, ये तीन जिले हैं जो बाजू से लगे हुए हैं एक के साथ में एक, तो इन तीनों में पाए जाते हैं। सबसे अधिक पन्ना में पाए जाते हैं और सतना में पाए जाते हैं। ठीक है ना। बाईसवां क्वेश्चन, ग्वालियर के किले का निर्माण किस शासक ने करवाया था? कीर्तिपाल, सूरज सेन, राजबसंती या फिर मानसिंह तोमर? तो इसका सही उत्तर है सूरज सेन। सूरज सेन ने ग्वालियर के किले का निर्माण करवाया था और ये कब करवाया था? आठवीं सदी में। ठीक है ना, एट्थ सेंचुरी थी उस समय सूरज सेन ने ग्वालियर के किले का निर्माण करवाया था। और ये जो वहाँ पे ऋषि थे उनके ऋषि गवाला, ठीक है ना, उनकी स्मृति में इस, इस किले का निर्माण करवाया था। ठीक है, और कीर्तिपाल ने कौन सा किले का निर्माण करवाया था ये भी देख लेते हैं। कीर्तिपाल ने जो करवाया था वो करवाया था, कहाँ के ये नरेश थे? ये थे चंदेरी, चंदेरी के नरेश थे। तो चंदेरी के किले का निर्माण करवाया था कीर्तिपाल ने, जिनको कि नरेश कीर्तिपाल के नाम से जानते थे, और ये करवाया था चौदहवीं सदी में। ठीक है ना, फोर्टीन सेंचुरी में करवाया था राजा कीर्तिपाल ने चंदेरी के किले का निर्माण। और राजा वस, राज बसंती ने किस कहाँ पे? रायसेन, रायसेन का जो किला है, ठीक है ना, उसका निर्माण करवाया था राज बसंती ने। मानसिंह तोमर ने जो ग्वालियर का किला है वहां पर, ठीक है ना, वहां पर कौन सा गुजरी महल का निर्माण करवाया था। जो गुजरी महल है उसका निर्माण करवाया था मानसिंह तोमर ने, राजा मानसिंह तोमर, उन्होंने करवाया था गुजरी महल का ग्वालियर के किले। अच्छा, ग्वालियर के किले को भारत का जिब्राल्टर भी कहा जाता है। ठीक है ना, भारत का जिब्राल्टर, ये ये आपको बिल्कुल याद रखना है। भारत का जो जिब्राल्टर के नाम से मशहूर है वो है ग्वालियर का किला। तेईसवां क्वेश्चन, ब्रेडरी नामक जाति का बारहसिंगा केवल एक ही राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? पेंच में, पन्ना में, कान्हा किसली में या फिर बांधवगढ़ में? तो इसका सही उत्तर है तीसरा नंबर, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। This is the correct answer. Kanha Kisli राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? ये ये है बालाघाट और मंडला, ठीक है ना, इन दोनों जिलों के आसपास है ये, ठीक है ना। बालाघाट में सबसे अधिक है और ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है और सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान भी है। 1955 में इस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कर दी गई थी और सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान भी कान्हा केसली राष्ट्रीय उद्यान है। बहुत ही इम्पोर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान है ये और इसमें ये टाइगर रिजर्व क्षेत्र भी कहलाता है, ठीक है ना। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान भी टाइगर के लिए मशहूर है ये, ठीक है ना। सबसे अधिक टाइगर अगर पाए जाते हैं तो कहाँ पाए जाते हैं? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। ये कहाँ पर है? ये है उमरिया में, ठीक है ना। और पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, ये भी ये भी राष्ट्रीय उद्यान है, यहाँ पे भी ये भी टाइगर रिजर्व क्षेत्र है और ये ये कहाँ पर है? ये पन्ना में है, सीधी सी बात है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान, ये ध्यान रखना है, ये है सिवनी में, ठीक है ना। सिवनी मालवा वहाँ पर है ये, सिवनी में, सॉरी मालवा नहीं, सिवनी में है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, सिवनी मालवा नहीं, सिर्फ सिवनी, जो कि बालाघाट के करीब लगा हुआ है ये और महाराष्ट्र की सीमा पर है ये सिवनी, वहाँ पर है ये पेंच राष्ट्रीय उद्यान और ये पेंच नदी के पास में है पेंच राष्ट्रीय उद्यान। चौबीसवां क्वेश्चन, जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे छोटा संभाग कौन सा है? पहला इंदौर, दूसरा भोपाल, उज्जैन या फिर जबलपुर। तो इसका जो सही उत्तर है, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग वो है Jabalpur. This is the correct answer. जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग जबलपुर है, ठीक है ना। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग भी जबलपुर है। ये क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग जबलपुर, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग जबलपुर, ठीक है। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग इंदौर, ठीक है ना। ये सबसे बड़ा संभाग है, ये सबसे छोटा संभाग है। So this is the important point जो मैं आपको बता रहा हूँ, इनको आपको ध्यान रखना है। इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन पच्चीसवां, निम्न में से किस नदी पर महेश्वर परियोजना बनाई गई? चंबल नदी, नर्मदा नदी, ताप्ती नदी या फिर सोन नदी। तो इसका जो सही उत्तर है वो है second number, this is the correct answer. Narmada नदी पर बनाई गई है महेश्वर परियोजना। अच्छा, महेश्वर परियोजना कहाँ पर है ये महेश्वर? ये है खरगोन में, खरगोन में है। और महेश्वर वहाँ पे एक पवित्र स्थान है और इसको इस इतिहास में प्राचीन काल में महेश्वर को माहेश, माहेशमती के नाम से जानते हैं, ठीक है। महेशवती के नाम से ये जाना जाता था महेश्वर, और ये खरगोन में है, ध्यान रखिएगा, है ना, चंबल नदी के तट पर। अच्छा, अन्य जो नदियां हैं उस पर भी कोई ना कोई परियोजना चल रही है, ठीक है ना। चंबल नदी पर, चंबल नदी पर है गांधी सागर, जो गांधी सागर परियोजना है वो कहाँ पर है? वो चंबल नदी पर है, ठीक है ना। और सोन नदी पर कौन सी है? बाण सागर, बाण सागर परियोजना सोन नदी पर चल रही है। सोन नदी कहाँ से निकलती है ये? ये अमरकंटक से निकलती है, अमरकंटक से निकलती है और ये तीन राज्यों से होकर गुजरती है, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार, ठीक है ना। तो ये तीन राज्य, राज्यों की जो बाण सागर परियोजना है ये तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना है और यहाँ पर विद्युत उत्पादन किया जाता है, ठीक है ना। चंबल नदी पर है गांधी सागर परियोजना, यहाँ से यहाँ पर भी जो गा, जो गांधी सागर परियोजना है यहाँ पर भी विद्युत का उत्पादन किया जाता है और साथ में सिंचाई के लिए भी पानी का उपयोग किया जाता है दोनों में, ठीक है ना। और ये जो चंबल नदी पर गांधी सागर परियोजना है ये मध्य प्रदेश और राजस्थान इन दोनों की संयुक्त परियोजना है, ठीक है ना। और चंबल नदी पर तीन पर, तीन आ, सागर, तीन डैम बनाए गए हैं, ठीक है ना। एक कोटा में और दूसरा आगे जाकर राजस्थान के एक और जिले में बनाया गया है। और ये गांधी सागर जो बांध है ये कहाँ पर है? ये है मंदसौर में, ठीक है ना। मंदसौर में है ये गांधी सागर बांध, ये परियोजना चल रही है, ठीक है ना। तो ये 25 क्वेश्चन थे। आपको ये 25 क्वेश्चन कैसे लगे? ये पहला वीडियो है जो कि 100 महत्वपूर्ण प्रश्न मध्य प्रदेश पर जो महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि बार-बार पूछे जाते हैं उस पर आधारित है ये। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो इसको आप लाइक करें, शेयर करें अपने सभी ग्रुप में। और वेरी इंपॉर्टेंट है ये 25 क्वेश्चन। इसके बाद मैं अगला पार्ट लेके आऊँगा जो कि अगले 25 क्वेश्चन का होगा। इस तरीके से 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ये चार पार्ट होंगे। आप चारों पार्ट को ध्यान से देखिएगा और इनको बार-बार देख के आप इनको याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस बार-बार रिपीट होते हैं। और अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो इसी के साथ मैं अपना ये वीडियो मैं समाप्त करता हूँ। अगला, इसी सीरीज का अगला 25 क्वेश्चन का वीडियो मैं लेकर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।